हेलो तो स्वागत है आप सबका TEAMS4WIN के यूट्यूब चैनल पर। तो I hope आप काफ़ी अच्छे हैं, काफ़ी अच्छा विन भी कर रहे होंगे। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में बात करने वाले The Hundred का जो हमारा आज के लिए मैच रहने वाला है, जिसमें हमारे सबके प्यारे राज दुलारे Sam Curran versus Sam Curran की टीम ओवल इनविंसिबल्स वर्सेस जो हमारी Joe Clarke, Ben Duckett, Jonny Bairstow, जो बोलो वेल्स फायर्स के बीच में, ठीक है। ये दोनों टीम्स अभी के लिए अपना जो पहला मैच है वो हार कर बैठी है, बट ओवल तो चलो फिर भी करीब पहुंच गई थी जीतने के, जीत नहीं पाई, तीन रन से हार गई। बट जो हमारी वेल्स है वो काफ़ी बुरे तरीके से हारे, बैटिंग कुछ इनकी देखने को मिली नहीं, उसके बाद में इनसे लाइक टारगेट भी डिफेंड नहीं हुआ, दूसरी टीम ने धज्जियाँ उड़ा दी बॉलिंग के। तो देखते हैं आज के लाइक में कुछ कर सकते हैं नहीं, ओवल आज के लिए विन कर सकते हैं नहीं, और कौन से प्लेयर्स बनेंगे जो आपके फैंटेसी टीम में परफेक्ट बनने वाले हैं as a captain vice captain के लिए, टीम में डिफरेंशियल क्या पिक्स होंगे, सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को आपको आखिर तक देखना है, पूरा वॉच करना है, ताकि मैं बोलूँगा कि कहीं भी कोई भी इंपॉर्टेंट पिक्स है ना वो आप मिस ना कर पाओ। और आपके लिए वापस से इस वीडियो में भी जो है गिव अवे रहने वाले वो भी दो दो, ठीक है, दो दो गिव अवे आपके लिए। और दो दो गिव अवे कैसे है कि एक तो है लाइक टारगेट का, अगर आप इस वीडियो का लाइक टारगेट पूरा करते हो जो कि रहने वाला है 350 लाइक्स, तो अगर आपने 350 लाइक्स कर दिए तो मैं कोई भी एक रैंडम कमेंट पिक करूंगा और उसको विनर देंगे। और बाद में वीडियो के बीच में कहीं ना कहीं एक क्वेश्चन भी रहेगा आपके लिए, तो देखेंगे, और वो क्वेश्चन तभी आपको मिलेगा जब आप वीडियो पूरा देखोगे, तो आखिर तक देखना है, दो फायदे हो जाएंगे, पूरी नॉलेज भी ले लोगे, साथ ही साथ गिव अवे जीत जीतने के भी आपके जो चांस है वो रहने वाले हैं। तो एक तो हो चुका है लाइक वाला, ठीक है, अगर आपने 350 लाइक किया तो एक रैंडम गिव अवे विनर जो है पिक करेंगे, और उसके साथ ही साथ सेकंड रहेगा क्वेश्चन, उसका जवाब देने वाला सही जो जवाब देगा वो भी गिव अवे विनर बन सकता है। बाकी उसके अलावा एक और चीज़ है, अब काफ़ी सारी चीज़ें हैं, ठीक है, एक और चीज़ है, Telegram Channel ज्वाइन कर सकते हो जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तुम्हें, जहाँ पर मैं टीम्स वगैरह सब शेयर कर देता हूँ, तो Telegram Channel जाके ज्वाइन कर लेना। बाकी मैच की बात करें तो देखो इधर से Wales Fires versus Oval Invincible, बाकी तुम्हें पता चली होगा, चल ही चुका होगा कि वेल्स फायर्स की तरफ से जॉनी बेयरस्टो नहीं खेलने वाले, ठीक है, तो इसीलिए हमने फोटो लगा इधर से, मेरा दिख रहा था जो क्लार्क का फोटो लगा, ठीक है, तो देख लेना। बाकी अगर फोटो ना समझ में आए तो बाकी इनको तो सभी जानते ही होंगे, हमारे अक्षय कुमार के फैन हैं ये तो बिल्कुल। तो सेवन्थ ऑफ अगस्त 6:30 रहेगी इस मैच की हेडलाइन, तो कंफ्यूज मत हो जाना, काफ़ी लाइक अर्ली रहेगा ये मैच, वैसे नॉर्मली 11 बजे होते हैं, तो 6:30 बजे वेन्यू है Sophia Garden Cardiff में जो मैच है वो खेला जाएगा, मैच नंबर 5। इस पिच की बात की जाए तो ये पिच है काफ़ी लाइक सही, बट अगर लाइक स्कोर की बात की जाए ना तो यहाँ पर जो पिछले साल जो मैचेस हुए थे ना उसमें क्या था कि जो सबसे कम स्कोर बना था ना वो था 139। अब तुम देख लो कि जो सबसे कम स्कोर है वो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 139 का है, मतलब रन तो बनते हैं, 150 जा सकता है, 160 का टोटल जा सकता है, अगर 170 भी पहुंच जाए तो मैं भी बोलूँगा कोई ज़्यादा शौक में मत होना, ठीक है, बिल्कुल जा सकता है यहाँ पर। और काफ़ी एक वेल बैलेंस पिच है बैट्समैन और लाइक बॉलर्स के लिए, तो काफ़ी ठीक ठाक लाइक मदद मिलने वाली है यहाँ पर दोनों को ही।
बाकी इस पिच पर अब बात की जाए हमारे डोमेस्टिक मैचेस की, टी ट्वेंटी मैचेस की, ये 100 के नहीं टी ट्वेंटी मैचेस है। 26 जीते बैटिंग फर्स्ट ने, 27 जीते बैटिंग सेकंड ने, तो दोनों चीज़ें काफ़ी सही रहती है। चेज भी हो सकता है इस ग्राउंड पर और साथ ही साथ डिफेंड भी आपको होते हुए यहाँ पर दिख सकता है। बाकी दो मैच टाई भी रहे, एवरेज स्कोर जो है वो 120 बॉल की बात की जाए तो 154 है। बाकी यहाँ पर है 100 बॉल, तो थोड़ा और तेज़ी से आपको रन बनते हुए दिख सकते हैं। बाकी अब आते हैं आज के लिए जो हमारी ओवल की तरफ से प्लेइंग 11 देखने को मिल सकती है। अब ये, ये फोटो हमारे सैम बिलिंग्स का, तो काफ़ी बढ़िया बिल फाड़ते हैं और बिल फाड़ते हुए आज के लिए दिख सकते हैं वैसे, ठीक है। उसके बाद में इधर से इनकी प्लेइंग 11 की बात की जाए तो आपको यहाँ से देखने को मिल जाते हैं जैसन रॉय, ठीक है। तो कलर चेंज करता हूँ ताकि आपको दिख जाए। तो इधर से देखो जैसन रॉय रहेंगे। लास्ट मैच तो एकदम ब्लंडर रहा था ओवल इनविंसिबल के लिए। एक हारने का कारण इन, आ, इस टीम का ना ये भी था, Jason Roy zero, Will Jacks बनाकर गए एक रन। उसके बाद में 3 नंबर पर आए सैम करन, जिन्होंने बनाए 8 रन। बॉलिंग से एक विकेट ले गए थे बट रन बनाए थे सिर्फ और सिर्फ 8। तो मतलब कहीं ना कहीं बैटिंग ऑर्डर कोलैप्स हुआ था ओवल का, जिस वजह से ये हारते हुए दिखे। और साथ ही साथ सैम बिलिंग्स भाई ने भी कुछ ज़्यादा नहीं उखाड़ा, इन्होंने भी साथ ही साथ बनाया सिर्फ 1 रन। इनका जो संभाला है ना बाहर, वो संभाला है किन्होंने, टॉम करन ने, हिल्टन कार्टराइट ने और इधर से जॉर्डन फोक्स ने, जिनके 39, 42 एंड 27 रन देखने को मिले। टॉम करन को हालांकि विकेट नहीं मिला, मार बहुत पड़ी थी इस मैच में। बाकी 8वें नंबर पर सुनील नारायण है, देन डैनी ब्रिग्स है, उसके बाद में Reece Topley and then Mohammad Hasnain देखने को मिल जाते हैं। और मोहम्मद हसनैन ने शुरुआत में विकेट काफ़ी बढ़िया तरीके से दिलाए थे, 2 विकेट इनके तरफ से देखने को आपको मिले थे। बाकी देखो ये प्लेइंग 11 रहेगी। अब इसमें से आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक्स कौन से बनते हैं और लेने वाले कौन से पिक बनते हैं, मतलब किनको आप फैंटेसी टीम में ले सकते हो, ठीक है। तुम कुछ होंगे जिनके दिमाग में कुछ और ही आ गया होगा, इनके लेने की बात नहीं हो रही है। बाकी देखो ऑल इनविंसिबल्स की बात करें तो इधर से जैसन रॉय एक बनेंगे इंपॉर्टेंट पिक, इस ग्राउंड पर काफ़ी अच्छा उनका रिकॉर्ड रहता है इस वजह से। बाकी ठीक है, थोड़ा खराब फॉर्म में चल रहे हैं। अब आपको पता है कि जैसन रॉय है बिल्कुल एक हिट और मिस टाइप बैट्समैन, ये चला तो बिल्कुल एकदम ताबड़तोड़ बैटिंग करेगा, फिर कोई आउट करके दिखाए बंदे को, बट अगर नहीं चला तो ये पहली बॉल पर भी आउट होके जा सकता है जैसे लास्ट मैच में होता। तो कहीं ना कहीं रिस्की और लाइक ड्रम पिक दोनों आप इसको मान सकते हो। बाकी मैं इसको आज के लिए कैप्टन भी ट्राई कर सकता हूँ, मेरा तो कैप्टन ऑप्शन ही है। उसके बाद में Will Jacks एक रन बनाया, बट इसका जो रिकॉर्ड है ना वो काफ़ी सही है The Hundred का और टी ट्वेंटीज़ का, 66, 76, 26, 26 देखने को मिला। हालांकि पिछली 3 इनिंग में तो कुल मिलाकर 2 रन बनाए, बट रिसेंट अगर आप देखोगे उससे पहले का तो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। तो दोनों ओपनर्स मेरे ख्याल से ऑल इनविंसिबल के आज के लिए काफ़ी ठीक ठाक सा, उतना अच्छा नहीं कि 50-60 मार जाए, बट ठीक ठाक सा वो 20 25 30 तक के पॉइंट आपको दे सकते हैं, 20 25 30 रन के। उसके बाद में सैम करन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है। वो क्यों? क्योंकि ये आ रहा है 3 नंबर पर, बैटिंग कैपेबिलिटी है डेफिनेटली रखता है, ठीक है। आप सबको पता है कि चेन्नई से बैटिंग, चेन्नई सुपर किंग्स में खेलता था, वहाँ पर भी बैटिंग काफ़ी सही करता था।
और उसके साथ ही साथ जो टी ट्वेंटी ब्लास्ट वगैरह या दूसरे मैचेस रहे उसमें भी काफ़ी अच्छी बैटिंग और बॉलिंग करके दिखाई है। हालांकि बॉलिंग में थोड़ा नसीब खराब चल रहा है, पिछले पाँच मैच में विकेट लेस गया है, बट The Hundred की शुरुआत एक विकेट से हुई है, रन बनाए थे आठ, बट अपने लिए कैप्टन ऑप्शन बनेगा क्योंकि नंबर तीन पर आ रहा था बैटिंग करने लास्ट मैच में। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, चार पर भेज देंगे तो भी कुछ ज़्यादा बुराई नहीं है, तो कैप्टन ऑप्शन आपके लिए ये है रहने वाला। उसके बाद में सैम बिलिंग्स काफ़ी एक डिफरेंशियल पिक हो सकता है क्योंकि ये बीस पच्चीस तीस रन ना काफ़ी सही से बना लेता है और इंग्लैंड के पिचेस पर तो बनाता ही बनाता है। अब ये कहीं और के पिच होती ना, इंडिया की पिच होती तो मैं बोल सकता है तो सैम बिलिंग्स मत लो, फ्लॉप होगा, बट ये है इंग्लैंड के पिच, डेफिनेटली रन बनाता हुआ दिख सकता है आपको। तो इनका जो ये टॉप फोर है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बनेगा। उसके बाद के जो बैट्समैन है उनको आप मिस कर सकते हो, जैसे कि इधर से जॉर्डन कॉक्स हो गए, हिल्टन कार्टराइट हो गए, काफ़ी ज़्यादा बैटिंग में नीचे आ रहे हैं पाँच और छः नंबर पर, इसीलिए थोड़े रिस्की पिक भी बनेंगे। उसके बाद में आता है हमारे पास में टॉम करन, जिनका रिकॉर्ड इस ग्राउंड पर काफ़ी ज़्यादा बेहतर है बॉलिंग को लेकर। बाकी पिछले मैच में रन भी बना गए थे, बट एक चीज़ और है कि इन्होंने जो पिछले कुछ मैचेस रहे ना टी ट्वेंटी ब्लास्ट में, उसमें इन्होंने बॉलिंग नहीं कराई थी। बाकी The Hundred में तो शुरुआत की है बॉलिंग से और फुल काट ऑफ ओवर इन्होंने अपने डाले, तो बॉलिंग के चांस तो बनने वाले अब, तो इसको देखकर घबराना मत। बाकी ये सिर्फ मैंने भी तुम्हें घबराने के लिए दिखाया था, अगर देखो कहीं कंफ्यूज हो जाओ तो। बाकी बॉलिंग करने वाले तो उस चीज़ की टेंशन मत लेना। बाकी बैटिंग आ गई तो एक दो छक्के मार कर ये दिखा सकता है। लास्ट मैच में ऑलमोस्ट मैं बोलूँगा कि जीत तक लेके गया था ये। उसके बाद में इधर से सुनील नारायण लास्ट मैच लिए दो विकेट, शुरुआत इनकी भी काफ़ी बढ़िया रही, ये पिच भी इनके लिए काफ़ी एक सूटेबल हो सकती है। अगर तुम सोचो कि सुनील नारायण बैटिंग से भी पॉइंट देगा तो उस चीज़ का वहम थोड़ा सा निकाल देना, क्योंकि ये आईपीएल नहीं है जहाँ इसको ओपनिंग भेजा जाए और ना ये सीपीएल है। उसके बाद में इधर से Danny Briggs, slow left arm orthodox, wicket वगैरह तो मिल नहीं रहे हैं भाई को पिछले मैचेस में। उसके बाद में आता है Reece Topley, left arm medium, last match में निकाला एक विकेट। उसके बाद में हसनैन रहा था, जिनके तो रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी बढ़िया है, दो दो एक जीरो जीरो, तो अच्छी फॉर्म चल रही है हसनैन की, डेफिनेटली पिक कर सकते हो। लास्ट मैच में मैंने The Hundred में इसको क्या किया था, एज अ डिफरेंशियल पिक लिया था, जहां सब लोग जा रहे थे टॉम करन के साथ में, वहां मैंने पिक किया था हसनैन को। हालांकि किस्मत थोड़ी ख़राब रही कि टॉम करन विकेट तो नहीं लिए एज यूजुअल जैसी प्रेडिक्शन थी, बट बोल बैटिंग से ठीक ठाक ये दे गया था कुछ। बाकी चलो कोई बात नहीं, हसनैन आज वापस से इन पॉइंट बनने वाला है, विकेट वगैरह शुरुआत में निकाल के दे सकता है क्योंकि ठीक है, अब शुरुआत में विकेट निकाल के दे सकता है हसनैन, उसका मतलब है कि इधर से जो वेल्स फायर्स है उनका कोई एक ओपनर जल्दी जाएगा, और ये दोनों ही ओपनर ऐसे हैं जिनके जल्दी जाने के चांसेस बनते हैं, स्पेशली टॉम बैंटन के। ये भी ऐसा ही है जैसन रॉय की तरह, मारा तो मारा, अदरवाइज तो फिर लाइक एकदम कहानी खराब दिख जाती है, जैसे कुछ इन स्कोर में रही है, और जब मारेगा तो देखो फिर बढ़िया से, ठीक है। तो एकदम आ, मैं बोलूँगा कि ये डीमन है, वो भी टू फेस, <laughs> वैसा इनका कुछ रहता है कि कभी चले और कभी ना चले। उसके बाद में जो क्लार्क है, दो वनडे दे चुका है पिछले दो मैचेस में। बाकी इसका भी ऐसा ही है कि अल्टरनेटिव मैचेस में चलता हुआ दिखता है। ओली पोप ये आपके लिए काफ़ी एक डिफरेंशियल और थोड़ा हटके पिक हो सकता है, अच्छा परफॉर्मेंस कर सकता है ओली पोप इधर से, राइट हैंड बैट्समैन है, रन वगैरह काफ़ी सही बना सकता है। पिछले दो इनिंग में दस और ग्यारह आए हैं, शुरुआत की है The Hundred में दस रन के साथ में, बट एक अच्छी इनिंग आपको खेलते हुए दिखेगा और मे बी ये वो मैच हो सकता है। तो अपनी ग्रैंड लीग की टीम में इसको एज अ कैप्टन ज़रूर ट्राई कर लेना। उसके बाद में आता है बेन डकेट, काफ़ी सेफ लेफ्ट हैंड बैट्समैन और एकदम कंसिस्टेंसी का राजा ये भी काफ़ी कंसिस्टेंट रहता है, sixty three, fifty three, sixty two, forty और जो शुरुआत की है वो भी चालीस रन के साथ में किया, तो अपने सेफ पिक और ऐसा लाइक अपनी स्मॉल लीग की टीम के लिए भी एज अ कैप्टन वाइस कैप्टन बनने वाला है। स्मॉल लीग ग्रैंड लीग जिसमें करना वो ट्राई कर लेना। उसके बाद में सैम हैन है, आई थिंक ये बैटिंग पोजीशन सैम हैन की नहीं है, तो आपको मोस्टली फेल होता हुआ दिखेगा। जब आप किसी प्लेयर को उसके बैटिंग ऑर्डर के हिसाब से नहीं खिलाते हो ना, तो कहीं ना कहीं वो अनकंफर्टेबल रहता है और फ्लॉप होता हुआ दिख सकता है। सैम हैन ऐसा बैट्समैन है जिसको शुरुआत में टाइम चाहिए और वो यहाँ पाँच नंबर पर आकर नहीं मिल सकता, तो आपको मोस्ट ऑफ द टाइम ये फेल होता हुआ दिखेगा और स्मॉल लीग के लिए उतना बेहतर पिक भी नहीं है। उसके बाद में रियान हिगिंस के ऊपर आते हैं, right hand batsman, right arm medium, हालांकि विकेट वगैरह निकाल लेता है, एक विकेट तीन वाली तो उम्मीद मत रखना, एक या दो विकेट निकाल के जा सकता है, ठीक है, मिल गया तो मिल गया, दूसरा भी, अदरवाइज एक या दो एक विकेट, उसके अलावा ज़ीरो और ग्यारह रन इसके दिखे थे, मतलब विकेट लेस रहा था, ग्यारह रन बनाए थे। उसके बाद में है Josh Cobb, right hand batsman, right arm orthodox. सबसे बड़ी दिक्कत जोश कोब को लेने के साथ में पिछले मैच में ये रही कि सिर्फ और सिर्फ बैटिंग कराई, जहां इससे हम बॉलिंग एक्सपेक्ट कर रहे थे वो कराई नहीं गई, तो इस मैच में भी रिस्की बनेगा कहीं ना कहीं कि अगर बॉलिंग नहीं करेगा तो किसी काम का नहीं है। तो एक तो पाँच या छः नंबर पर आता है, छः नंबर पर आता है मोस्टली, ठीक है, उसके साथ में भी बॉलिंग भी नहीं करा रहा है, बैटिंग में इसको कुछ घंटा कुछ नहीं मिलने वाला है बॉलिंग पे, तो इस वजह से इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद में Noor Ahmad, left arm like wrist spinner है, जीरो दो एक, ठीक ठाक है रिसेंट फॉर्म, लास्ट मैच में विकेट लेस था। उसके बाद में एडम जेम्पा भी लास्ट मैच विकेट लेस, इकलौते विकेट मिली थी इधर से जैक बॉल को, ठीक है, एक विकेट उसने निकाली, बाकी जैक बॉल की जो फॉर्म है वो भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, तीन विकेट, तीन विकेट, फिर चार विकेट है, फिर यहाँ एक विकेट निकाला है। उसके बाद में डेविड पेन है, ये भी ऐसा है टॉम लाइक हमारे टॉम बेंटन हो गया है या फिर जैसन हो गया, ऐसा ये बॉलर है, चला तो बढ़िया, ना चला तो एकदम तुम्हें लाइक पॉइंट माइनस करा सकता है। यहाँ हालांकि होते नहीं है पॉइंट माइनस इकोनॉमी वाले, बट ये करा जरूर सकता है अगर होते तो। जीरो विकेट जीरो, उसके बाद में एक है, फिर तीन है, फिर एक विकेट और फिर दो विकेट है। बाकी थोड़ा मेरे को उतना इंप्रेसिव नहीं लगता है डेविड पेन अगर देखा जाए तो। तो ये तो रहेगी हमारी प्लेइंग इलेवन वेल्स फायर्स की तरफ से। अब आ जाते हैं फटाफट से इनके जो आज के लिए रहने वाले बेंच प्लेयर्स। बेंच प्लेयर्स में जैक लीनिंग है, नथन साउटर है, पैट ब्राउन है, जैक हाइनस है। इधर से आप रिसेंट फॉर्म इनकी देख ही लेना, ठीक है। अदरवाइज अगर ये भी सब चीज़ मैं एक एक करके बताने लगा आपको तो वीडियो हो जाएगी पच्चीस मिनट की। उसके बाद में राइली रोसो है, खेलने के चांस थोड़े कम है। उसके बाद में डेविड मिलर है, इनके भी खेलने के चांस मैं बोलूँगा थोड़े कहीं ना कहीं कम ही रहने वाले। उसके बाद में स्क्रिमशो है, जैकब बैथल, क्रिचली, नशीम शाह और इधर से लुइस ड्यू प्लोए। तो ये है कुछ लाइक इनके जो बेंच प्लेयर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इसमें एक नाम कम है जो कि है मैट मिलनस का, खेलने के चांसेस वैसे ही कम है उसके भी, तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है लिखना। बाकी इस ग्राउंड पर आए Sophia गार्डन्स पर कितने मैच खेले, ओवल इन, ओवल इनविंसिबल्स ने एक भी मैच नहीं खेला इस ग्राउंड पर। बट वहीं बात की जाए वेल्स ने तो चार खेले हैं, दो जीते हैं, दो हारे हैं, फिफ्टी फिफ्टी रिजल्ट उनका इस ग्राउंड पर अभी के लिए रहा है। अब आते हैं बैटिंग सेक्शन पर कि विकेट वगैरह कित सॉरी इस वेन्यू पर रन्स कितने बनाए हमारे प्लेयर्स ने, ठीक है। तो इधर जैसन रॉय जैसा सबसे ऊपर नाम इनका आता है, दस इनिंग में 252 रन है और एवरेज जो है वो भी काफ़ी आपको बेहतर देखने को मिल जाता है, 25 की करीबन एवरेज है। उसके बाद में हिगिंस है जो कि आठ मैच में डेढ़ सौ बना चुके हैं। उसके बाद में आता है डेविड मिलर, चार इनिंग में 126, 72 बनाए थे एक ही मैच में, बाकी एवरेज है इनका 63 का। तो अगर डेविड मिलर खेलते हैं तो आपके लिए एक एज अ ट्रम्प पिक या एज अ डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। जैसे लाइक हमारा लास्ट मैच में हसनैन रहे थे, लाइक किसी को पता नहीं था उनके बारे में, बट अपन ने लिए और कमाल कर दिया। तो वैसे ही आपके लिए डेविड मिलर हो सकते हैं अगर खेला तो, बाकी खेलने के चांसेस ही अपने आप में काफ़ी कम है इनके, क्योंकि आएंगे तो आएंगे किसकी जगह, ऊपर से ओवरसीज प्लेयर भी है। बाकी बॉलिंग सेक्शन में बात की जाए तो टॉम करन छह इनिंग में ग्यारह विकेट इस पिच पर निकाल चुके हैं। उसके बाद में रियान हिगिंस है जो कि आठ इनिंग में दस विकेट निकाल चुके हैं। एंड बात की जाए डेविड पेन की, ग्यारह इनिंग में नौ विकेट, देखो वैसे ही पिट रहा था, अच्छी फॉर्म नहीं थी, यहाँ मैच से भी कम विकेट है इसके। उसके बाद में डैनी ब्रिक्सन नौ इनिंग में आठ wicket and then Sam Curran पाँच इनिंग में सात विकेट। तो बॉलिंग से काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है सैम करन का भी और इधर से टॉम करन का भी, दोनों भाई आज के लिए इंपॉर्टेंट बनेंगे। और अगर आपको टॉम करन लेना और रीस टॉपले को हटा देना। बाकी बात की जाए हेड टू हेड की, एक मैच हुआ है वही जीता था ओवल इनविंसिबल ने, और उसका जो स्कोर कार्ड रहा था वो भी एक बार देख लो, ठीक है। ओवल इनविंसिबल ने वो मैच जीता था छः विकेट से, सेकेंड ऑफ अगस्त को वो मैच हुआ था, इस साल नहीं पिछले साल। वेल्स फायर ने बनाए 121, सात विकेट के नुकसान पर 100 बॉल में। टॉम बेंटन का आया दो रन, कोप गया है बारह, जो आए थे बेन डकेट की इनिंग वो थे 65 की। उसके अलावा प्लोई ने बनाए थे 17। और इस टीम से विकेट किसने लिए थे, वेल्स फायर से विकेट किसने लिए, लाइक ये तो पेन का तो वैसे ही देखो हालत इधर भी खराब है। क्रिचली का भी विकेट नहीं, क्रिच ने विकेट नहीं लिया था और हिगिंस के भी सिर्फ जीरो विकेट थे, पांच बॉल इन्होंने डाली थी। बाकी जितने बॉलर्स ने विकेट लिए वो अभी स्कोर से बाहर है, वो इस टीम के साथ में अभी नहीं है, तो कोई फ़ायदा नहीं है लिखकर। ओवल इनविंसिबल ने 125 93 बॉल में चेज कर दिए थे, चार विकेट गवाकर। Will Jacks के आए थे 20 रन, सुनील नारायण उस टाइम पर थोड़ा ऊपर बैटिंग कर रहा था तो 19 रन इसके भी थे, बाकी सैम बिलिंग्स के थे 40 रन। एंड बात की जाए जो हमारी ओवल थी उनकी तरफ से विकेट किसने निकाले, टॉम करन। एक तो ग्राउंड उनका बेहतर, ठीक है, ग्राउंड पर अच्छा खेलते हैं वो, साथ ही साथ लाइक हेड टू हेड में भी उन्होंने एक मैच खेला जिसमें तीन विकेट निकाल रखे हैं। सुनील नारायण विकेटलेस था, टोपले ने लिया था एक विकेट चौदह रन देकर पंद्रह बॉल में। ये कुछ हमारे लास्ट जो हेड टू हेड मैच था उसका स्कोर कार्ड रहा था। अब आते हैं अपनी जो प्लेयर बैटल है उसके ऊपर। प्लेयर बैटल्स की बात की जाए इधर से तो फिर बेन डकेट आपको देखने को मिलता है जो कि अगेंस्ट डैनी ब्रिग्स चौदह बॉल में तीस रन बनाकर दो बार आउट हो चुके हैं, मतलब अटैक तो करते हैं डैनी ब्रिग्स के ऊपर। उसके बाद में Will Jacks against Jack Ball चार बॉल और दो बार विकेट दे चुके हैं। तो कहीं ना कहीं ये वाला जो प्लेयर मैचअप है ये आपके लिए इंपॉर्टेंट बन सकता है कि Will Jacks को अगर लेते हो तो जैक बॉल का ये चीज़ ध्यान में जरूर रख सकते हो। उसके बाद में जैक लीनिंग है जो अगेंस्ट क्रिचले छह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। एंड इधर से जॉर्डन कोक्स है जो अगेंस्ट डेविड पेन चौदह बॉल में दो बार आउट हो चुके हैं। तो इसको आउट करके भी क्या उखाड़ लेगा पेन, तो जॉर्डन कोक्स आता भी वैसे भी इतने नीचे, मारने के चक्कर में आउट हो भी जाए तो कोई ज़्यादा दुख नहीं है।
अब आ जाते हैं अपनी जो आज के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन और मैं भी थोड़ा स्क्रीन में आपको थोड़े कम दिख रहे हों क्योंकि शायद आई थिंक आज के लिए कलर कॉम्बिनेशन थोड़ा सा बिगड़ गया बेटा, चलो कोई बात नहीं। स्मॉल लीग के जो कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन है उसमें सिर्फ आज के लिए ना तीन चार ऑप्शन निकल कर आते हैं। एक तो बेन डकेट और एक सैम करन, जो कि आज के लिए सबसे safe captain vice captain combination बन सकता है। उसके साथ में अगर आपको रिस्क लेना है, आपको कैप्टन सैम या कैप्टन डकेट को करते हो तो आप वाइस कैप्टन रॉय को कर सकते हो, बट मैं बोलूँगा कि रॉय का वही है फिफ्टी फिफ्टी चांस है, ये आपको शुरू में जितवा भी सकता है, आपको शुरू में ही हरवा भी सकता है। पहले पांच ओवर में डिसाइड करा देगा आपकी विन, ठीक है, क्योंकि कोई नहीं लाने वाला है जैसन रॉय को एज वाइस कैप्टन, जैसा इसका अभी के लिए पिछले मैच में जो पहली बॉल पर आउट हुआ है ना उसकी वजह से, तो ये आपको पहले पांच ओवर में डिसाइड करा सकता है। तो इसीलिए बोलूँगा कि इसको अपनी मिनी ग्रैंड लीग जो रहे ना, आप लाइक दस बारह पंद्रह बीस ऐसी अगर लीग्स खेलते हो तो उस केस में आप जैसन रॉय को as a vice captain try कर सकते हो। उससे नीचे की लीग्स में ट्राई करना बहुत ज़्यादा रिस्की बनने वाला है। उसके बाद में बात की जाए स्मॉल लीग के बाद में जो ग्रैंड लीग के ऑप्शन है वहाँ भी बताए थे, यहाँ भी बता रहा हूँ, Will Jacks को कर लेना। उसके बाद में डैनी ब्रिग्स और इधर से जो क्लार्क आपके लिए आज के जो ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन रह सकते हैं। और ये देखो नॉर्मली ऐसा रहता है कि ये कैप्टन वाइस कैप्टन उन लोगों के लिए जो दो तीन टीम के साथ में खेलते हैं, बट जो ज़्यादा के साथ में खेलते हैं, तुम प्लेइंग इलेवन वाला जो सेक्शन था वो दोबारा से देखो, आपको वहाँ पर पता चलेगा कि क्या चीज़ मैंने बताई थी। अब आपके लिए गिव अवे क्वेश्चन आज के लिए यहाँ पर जो सबसे बढ़िया एक आने वाला है कि लाइक आज के लिए जो सबसे ज़्यादा स्ट्राइक रेट रहेगा, ठीक है, सबसे ज़्यादा जो स्ट्राइक रेट रहने वाला है वो किस बैट्समैन का रहने वाला है, तो वो फटाफट से मेरे को बता सकते हो। कमेंट में स्पैम मत करना और साथ ही साथ ऐसा मत करना कि एक ही बंदा चार आईडी बनाकर लाइक जो है आंसर देता है, कमेंट करता है, वो चीज़ आजकल मेरे को पता लग जाती है, तो ऐसा ना हो मैं आपको डिस्क्वालीफाई कर दूँ बाद में, तो ये चीज़ मत करना। बाकी उसके अलावा अब आते हैं विकेट कीपर सेक्शन पर, तो सैम बिलिंग्स को रखा है, उसके साथ ही साथ मेरे पास में टॉम बेंटन है, एंड then batting section की बात की जाए जेसन रॉय, Will Jacks दोनों को लिया है, बट मैं फाइनल टीम जो रहेगी उसमें Will Jacks को हटा सकता हूँ। क्यों? क्योंकि इनके सामने जो जैक बॉल रहते हैं वो काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं, ठीक है। आपको मैंने ऑलरेडी बताया कि दो बार आउट हो चुके हैं, तो Will Jacks को मैं अपनी फाइनल टीम में मे भी रिप्लेस कर सकता हूँ। उसके बाद में बात की जाए सुनील नारायण है, सैम करन है, then Zampa, Jack ball और इधर से हसनैन देखने को मिल जाते हैं। अब आप चेंजेस कर सकते हो, आप यहाँ पर जैम्पा की जगह पर टॉम करन के साथ में जा सकते हो, या फिर एक और काम कर सकते हो कि आप Will Jacks की जगह पर आप टॉम करन ले लो, ठीक है। दो चांसेस है आपके पास में, कोई भी एक आप लाइक इधर से ट्राई कर लेना, दोनों चीज़ें हैं, किसी को भी आप ट्राई कर सकते हो। बाकी फाइनल टीम के लिए Telegram Channel जरूर देख लेना, क्योंकि वहीं पर जो अपडेट वगैरह है ना फाइनल टीम्स की वो आपको देखने को मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ से जाके आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड उसके अलावा सर्च करके भी आप ज्वाइन कर ही सकते हो। बाकी मैं बोलूँगा डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से लाइक सबसे सही और सबसे एक बढ़िया ऑप्शन रहता है, सिर्फ क्लिक करना है और आप चैनल पर पहुंच जाते हो। कोई मेहनत नहीं, कोई कुछ नहीं, कोई कन्फ्यूज़न नहीं, किसी फेक पर नहीं जाओगे।
सीधे ओरिजिनल चैनल में पहुंचोगे। बाकी देखो captain vice captain, captain as usual Sam Curran है। वाइस कैप्टन के लिए मेरा जो है बेन डकेट इधर से एक अच्छा ऑप्शन है वाइस कैप्टन के लिए। बाकी आपको बताया अगर रिस्क लेना हो तो वाइस कैप्टन आप इधर से रोहित को भी ट्राई जो है कर सकते हो। तो ये रहेगी अभी के लिए टीम। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और जो बेल नोटिफिकेशन है उसको प्रेस करना ताकि आप जो कोई मैच की वीडियो है बिल्कुल भी मिस ना कर पाओ। एंड साथ ही साथ Telegram Channel को ज्वाइन आप कर ही लोगे, क्योंकि वही सबसे देखो इंपॉर्टेंट चीज़ है, टीम्स अपडेट। और कोई भी अगर ऐसे रहता है कि प्लेइंग इलेवन के बाद में कोई ऐसा नया प्लेयर आता है तो उसके बारे में आपको सीधा Telegram Channel पर ही पता चलता है, तो ज्वाइन ज़रूर करना। बाकी जो मैंने आपसे कमेंट जो मैंने आपसे गिव अवे का क्वेश्चन पूछा उसका आंसर देना और साथ ही साथ लाइक करना, क्योंकि आपको पता है कि इस वीडियो में लाइक पर भी है जो गिव अवे। तो अगर आप 350 प्लस लाइक्स करा देते हो तो फिर आपके लिए एक रहेगा कि जितने भी कमेंट्स मेरे पास आने वाले हैं ना उसमें से मैं कोई भी एक रैंडम कमेंट जो पिक करूंगा एंड वहाँ से एक विनर आपके लिए निकल कर आएगा। बाकी इस मैच के लिए अब ऑल द बेस्ट एंड मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।